सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि हमारी वीडियो का लिंक सबसे पहले आप तक पहुंच सके और ज्योतिष संबंधी सभी जानकारियाँ आपको मिलती रहे। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। आज हम बात करेंगे मकर संक्रांति के बारे में, जो कि आने वाली 14 जनवरी दिन शुक्रवार को पड़ेगी। इस दिन स्नान और दान का महत्व है। इस दिन व्यक्ति को किसी पवित्र नदी में स्नान करना चाहिए और स्नान करने के साथ साथ दान करने का भी बहुत महत्व कहा गया है और पूजन का भी बड़ा महत्व है। मकर संक्रांति पर जो है सूर्य ग्रह अपनी राशि परिवर्तन कर लेते हैं और जब मकर संक्रांति होती है तो उस दिन जो है सूर्य का राशि परिवर्तन भी हो जाता है। मकर राशि में सूर्य आते हैं तो सूर्य जो है अपने पुत्र शनि की राशि में प्रवेश करते हैं और अब की बार कई साल बाद ऐसा हो रहा है कि सूर्य और शनि एक ही राशि में रहेंगे। सूर्य और शनि के साथ साथ बुध भी इसकी राशि में रहेगी, जो कि त्रिग्रह योग बन रहा है, जो कि बहुत ही अच्छा रहेगा मकर राशि वालों के लिए। और मकर संक्रांति पे जो है सूर्य उत्तरायण हो जाते हैं, तो ये दिन उत्तरायण के नाम से भी जो है जाना जाता है। उत्तरायण का मतलब होता है कि साल में दो अयन होते हैं, एक दक्षिणायन और उत्तरायण। तो दक्षिणायन जो है राक्षसों के लिए कहा गया है और उत्तरायण जो है देवता के लिए। तो उत्तरायण ये जो बहुत ही अच्छा है। कहते हैं कि भीष्म पितामह ने भी जब सैया पर पड़े हुए थे तो इस उत्तरायण का इंतजार किया था अपने शरीर को, देह को त्यागने के लिए। तो उत्तरायण को बहुत ही अच्छा कहा गया है। और इस दिन जो है बसंत ऋतु की शुरुआत भी होती है और साथ ही खरमास की समाप्ति हो जाती है। खरमास की समाप्ति हो, हो जाती है तो मांगलिक कार्यक्रम भी प्रारंभ हो जाते हैं, क्योंकि जब सूर्य धनु राशि में दिसंबर में आ जाते हैं, 15-16 दिसंबर के बीच में जब धनु राशि में प्रवेश करते हैं, जो कि गुरु बृहस्पति की है, तो उस समय जो है खरमास हो जाता है। खरमास का मतलब होता है कि कोई भी मांगलिक कार्यक्रम अब नहीं होगा, यानी कि गृह प्रवेश, शादी ब्याह, इस तरह के सभी जो भी शुभ कार्य हैं वे नहीं होते हैं, तो ये सभी कार्य बंद हो जाते हैं। तो 14 जनवरी को जब सूर्य मकर राशि में आ जाते हैं तो मकर संक्रांति जिस दिन होती है उसी दिन से जो है सभी मांगलिक कार्यक्रम प्रारंभ हो जाते हैं। शादी ब्याह, गृह प्रवेश, मुंडन, इस तरह के सभी कार्य जो है अब प्रारंभ हो जाएंगे। इस दिन जो है रोहिणी नक्षत्र रहेगा शाम को आठ बजकर अट्ठारह मिनट तक, जो कि बहुत ही शुभ नक्षत्र है। और इस दिन जो है भगवान सूर्य देव की पूजा करने का बहुत ही महत्व कहा गया है। सूर्य भगवान की पूजा के साथ साथ शनि ग्रह की पूजा का भी बड़ा महत्व है, क्योंकि इस दिन जो है स्नान करने के साथ ही दान का बड़ा महत्व है, पूजन का बहुत महत्व कहा गया है और तिल से बने जो पदार्थ होते हैं उनका सेवन करना कहा गया है। साथ ही खिचड़ी का दान तो बहुत ही उत्तम कहा गया है। देखिए, खिचड़ी से जो जुड़ी हुई प्रथा है वो क्या है कि खिचड़ी के दान से जो है शनि ग्रह प्रसन्न होते हैं। खिचड़ी को दान को इसलिए महत्व दिया गया है कि सूर्य जो है शनि की राशि में प्रवेश करते हैं। तो इस दिन जो है जिन व्यक्ति की कुंडली में सूर्य शनि पीड़ित हैं, यानी कमजोर हैं या सही फल नहीं दे पा रहे हैं, जैसे किसी पे ढैया साढ़े साती का प्रभाव भी चल रहा है, तो शनि ग्रह को मजबूत करने के लिए जो है सबसे उत्तम दिन है ये, बहुत अच्छा दिन है। तो इस दिन व्यक्ति को चाहिए कि शनि ग्रह के मंत्रों का जाप करें, इनकी पूजा करें, इनका दिया जलाएं और साथ ही खिचड़ी का दान करें। तो और इनके मंत्रों का जाप करना बहुत ही उचित रहेगा। और साथ ही अब की बार कई वर्ष बाद ऐसा दुर्लभ संयोग ये पड़ रहा है कि सूर्य और शनि पिता पुत्र एक ही राशि में रहेगी, साथ में इनके बुध भी रहेगा। तो ये अपना में बहुत दुर्लभ संयोग है। हालांकि सूर्य शनि का एक साथ मकर राशि में होना मकर राशि वालों के लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। इस दौरान जो है आप लोगों के सभी बिगड़े हुए कार्य बनेंगे। हालांकि शनि तो पहले से ही मकर राशि में संचार कर रहे हैं, लेकिन सूर्य के वहाँ आने से आपके जो करियर को और बल मिलेगा। हालांकि पिता पुत्र में कुछ विवाद हो सकता है, तो यानी कि पिता से आपकी कुछ नाराज़गी आपको हो सकती है, मगर काम को लेकर आपका अच्छा रहेगा, क्योंकि चावल और खिचड़ी के दान से जो है शनिदेव प्रसन्न होते हैं। तो इसलिए इस दिन चावल दान करना चाहिए और दान का तो महत्व ऐसे कहा गया है। और साथ ही सूर्य भगवान के मंत्रों का जाप करें, शनि के मंत्रों का जाप करें। और पुण्यकाल जो है, क्योंकि पुण्यकाल आरंभ हो रहा है दो बजकर तिरालीस मिनट से दोपहर को, और इस पुण्यकाल की जो समाप्ति है वो शाम को पाँच बजकर पैंतालीस मिनट पर होगी, यानी कि पुण्यकाल की जो अवधि है वो तीन घंटे दो मिनट की रहेगी। और सूर्य ग्रह का प्रवेश दोपहर को ढाई बजे के आसपास हो रहा है, तो दोपहर को ढाई बजे सूर्य ग्रह मकर राशि में प्रवेश कर जाएंगे, तो उसी समय मकर संक्रांति प्रारंभ हो जाएगी। तो दान आदि का जो कार्यक्रम है सारा वो पुण्यकाल में करना ज़्यादा बेहतर रहेगा, क्योंकि पुण्यकाल में किया गया दान का महत्व जो है कई गुना बढ़ जाता है। तो आप पुण्यकाल के समय ही दान दक्षिणा आदि करें, जब तब करें, मंत्रोच्चारण करें, तो उसका जो है कई गुना फल जो है व्यक्ति को प्राप्त होता है। तो आज जाना आपने मकर संक्रांति के बारे में। हमारी और वीडियो आगे भी ऐसे ही आप लोगों के लिए आती रहेगी। आप हमारी वीडियो को लाइक करें और उसको शेयर भी कर दें, ताकि और लोग इससे जुड़ी हुई जानकारी ले लें। और यदि कोई बात आप हमसे पूछना चाहते हैं तो हमारे दिए हुए MOBILE NUMBER पर आप संपर्क कर सकते हैं। सभी जानकारी आपको विस्तार से दी जाएगी। धन्यवाद।